नमस्ते टेरीस कीचन में आपका स्वागत है आज हम बच्चों के लिए चोकलेट बदाम केक बनाएंगे चलिए इसे बनाते हैं मैंने यहाँ चाट बनाना लिया था जिसे मैंने पीस में काट लिया है एक कप रोश्टेट बदाम, आधा कप काजू, आधा कप ओट्स, एक कप सीडलेस डेट्स, सनफ्लाबर ओइल, कोको पॉडर, हनी, वैनिला एसेंस और नमक लिया है मिक्सी के जार में रोश्टेट बदाम डालेंगे और इसका पॉडर बनाएंगे इसका एकदम फाइन पॉडर बनाना है, इसे कटोड़े में निकाल लेंगे जार में ओट्स, काजू, डेट्स, और एक चम्मच कोको पॉडर डालेंगे इसे पीसेंगे इसे कटोड़ा में निकाल लेंगे मिक्सी के जाल में पीसा हुआ बदाम, बनाना, एक चमच वैनिलेजन्स, एक पिंच नमक, वन बाइफ फॉर्थ कप ओयल, दो चमच गोको पॉडर, और चार चमच हनी डालेंगे आप इसकी जगह पर इसमें चार चमच चीनी भी डाल सकते हैं और इसे पीस लेंगे कटोड़ा में एक चमच तेल, एक चमच हनी और एक चमच कोको पॉडर डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे केक टीन में ओल लगाएंगे इसमें बटर पेपर लगाएंगे और इसके उपर भी ओल लगाएंगे सबसे पहले इसमें हम ये डेट्स और काजू का जो पॉडर है उसे इसमें डालेंगे और इसे चारोतरफ अच्छ से फलाएंगे फिर बचे हुए भाग को भी हम इसके डाल देंगे और इसे इस्पून से दवाते हुए इसे चारोतरफ फलाएंगे इसको उपर ये लिक्विट बला पार तालेंगे और इसे भी चारोतरफ फलाएंगे और लास्ट में इससे हम इसे गार्निसिंग करेंगे इस पर हम काजू को कद्दू करके डालेंगे इसे दो घंडा के लिए फ्रीज में रख देंगे जिससे ये सेट हो जाएगा इसे अब हम प्लेट में निकाल लेंगे झालेंगे झालेंगे झालेंगे